बहन बहुती सररी डिजाइन सिखाऊंगी जिसे आप जेन स्वेटर, लेडी स्वेटर, बेबी स्वेटर, कारडीगन स्वेटर, फ्रांग, ब्लाउज, किसी भी स्वेटर में जो डिजाइन सिखाऊंगी उसे आप डाल सकती हैं फंदे आप एट के हिसाप से डालिए थ्री फंदा इस्टरा एट के हिसाप से जितने फंदे आपको डाल ले हैं डाल लीजिए थ्री फंदा इस्टरा डालिए फंदे डालने के बाद बाउडर आपको जिस डिजाइन का पसंद हो बुन लीजिए बाउडर भुनिने के बाद सीधी तरफ से 1 से लाई सीधी सीधे फंदे उल्टी तरफ से 1 से लाई उल्टी उल्टे फंदे ए 2 से लाई पहले भुन लेजिए आप देखें, डिजाइन की 1 से लाए, सीधी तरब से पहला फंदा से 1, बिना बुने उतारेंगे धागा आगे, 3 फंदे उल्टे 1, 2, 3 इसे छोड़ करके, यहां से डिजाइन वाला बेटन, यहां से 3 उल्टे हो गए धागा पीछे, 3 फंदे सीधे 1, 2, 3 धागा आगे, 2 फंदे उल्टे 1, 2 तो यह फंदा इसे जोश्टा इसे छोड़ करके, यहां से इनहीं फंदे को बुनना है तो फिर से इनहीं फंदे को बार बार रिपीट करना है पहले 3 उल्टे 1, 2, 3 तो यहां पर टोटल 5 उल्टे हो जाएंगे 3 उल्टे हो गए, फिर 3 सीधे धागा पहले पीछे, फिर 3 सीधे 1, 2, 3 धागा आगे 2 उल्टे 1, 2, 3 तो यहां पर टोटल 5 उल्टे हो गएंगे धागा पीछे 3 सीधे 1, 2, 3 धागा आगे 2 उल्टे 1, 2, फिर सीधे 3 उल्टे से 1, 2, 3 तो यहां पर टोटल 5 उल्टे हो गएंगे धागा पीछे 3 सीधे 1, 2, 3 सीधे धागा आगे 2 उल्टे 1, 2, 2 उल्टे 2 फांदे बच्चे हैंगे तो यहां पर टोटल गएंगे अब धागा पीछे लाश्ट का यह 1 से सीधा बच्चे गणे 2 से लाई उल्टी तरब से बुनोंगी इसमें सभी फांदे उल्टे बुनने हैं विके इस तरह से सभी फांदे उल्टे बुनने हैं बुन करके फिर दिखाती हूं यह से बिना फूने उतारूंगी धागा आगी यहां से दिजाइन लाई पैरटन इस तरह से छोड़कर के यहां से डिजाइन पैरटन 1,2 तू ल्टा धागा पीछे आगे से टू फांदे का मैं डाल करके वन फांदा बुनना है जाली यूजिस से धागा लपेटना है फिर 1 सीधा फिर से धागा लपेटना है फिर देके बैक लूक से पीछे से पहले 1से सीधा करना है फिर पीछे से टू फंदे में सलाई डाल करके टू फंदे का वन फंदा करना है फिर धागा आगे करना है और वन फंदा खोल्टा करना है तो यहां से इसे छोड़ करके यहां से इसी डिजाइन को फिर से हर बार रिपीट करना है तो देखिए हम समझाती हूं पहले टू फंद फिर दिखिए आगे से इसे धागा पीछे करके आगे से टू फंदे का वन फंदा बोनना है जाली डालनी है वन फंदा सीधा जाली डालनी है इस तरह से फंदा सीधा करना है फिर लुक से पीछे से टू फंदे का वन फंदा बोनना है और फिर धागा आगे वन फंदा उल्टा आप देखिए फिर से 2 फंदे उल्टे से 1, 2 तो यहाँ पे 3 फंदे उल्टे हो जाएंगे दगा पीछे करना है आगे से 2 फंदे का 1 फंदा करना है 2 फंदे का 1 फंदा हो गया जाली डालनी है 1 फंदा सीधा जाली डालनी है फिर देखिए इस तरह से संदी को पहले सिद्धा करना है बैक लुक से पीछे से टू फंदे का वन फंदा करना है नागा आगे वन फंदा से उल्टा गुंडना है फिर से यहीं से टू फंदे से यह डिजाइन वन टू तो यहां पी तरी हो जाएंगे उल्टे नागा पीछे आगे से टू फंदे का वन फंदा करना है जाले डालने है वन सिदा जाले डालने है इस तरह से पहले वन फंदा सिदा करना है बैक लुक से टू फंदे का वन फंदा करना है तो फंदे का बंफंदा हो गया लगा आगे करना है यह वन उल्टा लाश्ट में जो टूफ अदे बचेंगे इसमें यह वन फंदा इससे उल्टा बुनिले लेना है तो यहाँ पे टू हो जाएंगे और यह जो इसे इसे इस्ट्रा है जो यह वन सीधा फोर से लाई फिर से सभी फन दे इस तरह से उल्टे बुन करके यह लाइन कम्प्लीट करनी है बुन लेती हूँ फिर दिखाती हूँ फाई से लाई सीधी तरब से सिल्पी स्टिच बिना बुनी और देखिए इस तरह से यहाँ पी धागा आगे करना है यहाँ से रिपीट पैटर्ण बुननना है वन फंदा उल्टा धागा पीछे आगे से टू फंदे का वन फंदा बुननना है यहाँ से यही रिपीट पैटर्ण बुननना है तो पहले वन फंदा बुननना है यहाँ से यही रिपीट पैटर्ण बुननना है तो पहले वन फंदा उल्टा था, धागा आगे करके, वन फंदा उल्टा हो गया, धागा पीछे, फिर आगे से टू फंदे का वन फंदा गुना था, आगे से टू फंदे का, वन फंदा जाली डालनी है, फिर थ्री फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, फंदे सीधे हो गया, फिर सबनेत तो ङंद सब्सक्राइब गाइब देखे जाले डालना है खरें या गाओ यहीं रिपीट पैटर पीछे मुननना है जाली डालनी है फिर फंदे सीधे जाली डालनी है बैक लुक से पहले सीधे करना है फिर बैक लुक से टू फंदे का वन फंदा बुनना है फिर आगे से यहाँ फंदा बुनना है फिर आगे से यहाँ फंदा बुनना है जाली डालनी है थ्री फंदे सीधे वान टू थ्री जाली डालनी है फिर बैक लुक से पहले वन फंदा पंदे का one फंदा बुलनना है अब two फंदे जो यह है धंगा आगे करके इसमें दिखिए one फंदा इसे उल्टा बुल लेंगे लाश्ट का इस फंदा जोगा से सिधा बुल लेंगे अब इधर से six से लाइज अभी फंदे उल्टी बुल करके लाइन फिर दिखाती हूं देखिए इस तरह से फिर दिखाती हूं से लाइए सीधी तरब से बुनोंगी पहले यह फंदा देखिए बिना बुने देखिए टू फंदे सीधे बुन करके फिर डिजाइन पैटन यहां से इसे छोड़ करके थ्री फंदे दागा आगी फाइव फंदे उल्टे यहां से डिजाइन पैटन 1, 2, 3, 4, 5 धागा पीछे 3 फंदे सीधे 1, 2, 3 तो यह से लिपिश्टिस विना बुने ब भादा इसे छोड़ करके और यह 2 फंदे सीधे इसे छोड़ करके थ्री फंदे छोड़ करके यहां से इनी फंदे को बोलना है तो पहले 5 उल्टे 3 सीधे इसी तरह से यह लाइन बोलनी है देखिए पहले 5 उल्टे थे 1, 2, 3, 4, 5, 3 सीधे 1, 2, 3, फिसे यह पैटन 1, 2, 3, 4, 5, 3 सीधे 1, 2, 3, फिसे पैटन 1, 2, 3, फिसे पैटन 1, 2, 3, 4, 5 उल्टे होगे लाष्ट के 3 सीधे आएंगे 1, 2, 3, अब देखिए यहां से 8 से लाइ सभी फंदे उल्टे बोलन करके इसे लाइ फिर दिखाती हूँ 9 से लाइ सीधी तरफ से 1 फंदा इसे बिना बुने उतारोंगी फिर 1 सीधा यह टू फंदे छोड़ करके अब यहां से हमारा डिजाइन पैटन तो पहले जाली राल नहीं है यहां से पहले 1 फंदा इसे सिधा करना है फिर बैक रूक से 2 फंदे का 1 फंदा बुनना है देखिए 2 फंदे छोड़ करके यहां से डिजाइन पैटन धागा आगे 3 फंदे उल्टे 1 2 3 फंदे उल्टे होगे दागा पीछे आगे से 2 फंदे का 1 फंदा बुननना है जाली डालनी है, वन फंदा सीधा, तो बैन ये टू फंदे छोड़ करके यहां से जाली डालनी है, यहां से यहां तक इनी फंदे को गुनना है, तो पहले जाली से जाली डालनी है, जाली डालने के बाद में इस तरह से फंदा सीधा करना है, बैक लुक से टू फंदे का वन फ फंदे उल्टे, one, two, three, three फंदे उल्टे हो गए दागा पीछे करना है, आगे से two फंदे का one फंदा बुनना है, जाली डालनी है, one फंदा सीधा, फिर सि, जाली से, यहां से डेजान पर चान, जाली डालनी है, फंदा सीधा करना है, बैक लुक से टू फंदे का वन फंदा बुनना है धागा आगे करना है थ्री फंदे उल्टे वान टू थ्री फंदे उल्टे धागा पीछे आगे से टू फंदे का वन फंदा बुनना है तो देखिए आगे से ये टू फंदे का वन फंदा हो गया जाली डालनी है वन फंदा सीधा फिर से यहां से यहां से यहां तक पहले जाली डालनी है फंदा सीधा करना है बैट लुक से टू फंदे का वन फंदा बुरना है धाग आगे करना है थ्री फंदे उल्टे वान टू थ्री फंदे उल्टे हो गए दागा पीछे करना है आगे से टू फंदे का वन फंदा बुलना है टू फंदे का वन फंदा हो गया आगे से टू फंदे का वन फंदा हो गया जाली डालनी है वन फंदा सीधा यहां तक डिजाइन बर्टन हो गया लाश्ट का जो फंदा होगा उ तरफ से हर बार उल्टे फंदे उनने हैं उल्टे तरफ से से लाई इस तरह से उल्टे फंदे बुन करके फिर दिखाते हुँ से लेवें से लाइन सीधी तरफ से बिना बोने उतारेंगे फिए कि हां से Design Pattern कि ट्व अटर मिट्री सीधी वान ऐसे के टू फंदे सीधे तू फंदे सीधे हो गए उन्सें जाली डालनी रालने ने के बाद में इस तरह से यह जो हां फंदा सिधा करना है बैक लुक से टू फंदे का वन फंदा बुनना है धागा आगे करना है वन फंदा उल्टा धागा पीछे फिर आगे से टू फंदे का वन फंदा करना है देखी बैन टू फंदे का वन फंदा जाली रालनी है वन फंदा सीधा तो ये 1 फंदा इसे छोड़ करके यहां से यह पैटर्ण तो पहले 2 फंदे सीधे से 2 फंदे सीधे 1 2 2 सीधे हो गए जाली डाल नहीं है बैक लुक से फंदा सीधा करके बैक लुक से 2 फंदे का 1 फंदा हो गया तो फंदे का 1 पंदा अब देखिए यहां पे धागा आगे करना है 1 पंदा उल्टा धागा पीछे आगे से 2 पंदे का 1 पंदा बोनना है जाली डालनी है 1 पंदा सीधा फिर से यही पेटल टू फंदे सीधे से वान टू टू फंदे सीधे टू फंदे सीधे होगे जाली डालनी है बैक लुक से पहले फंदा सीधा करना है टू फंदे का वन फंदा बैक लुक से होगया धागा आगे करना है वन फंदा उल्टा धागा पीछे आगे से टू फंदे का वन फंदा बुलना है आगे से टू फंदे का वन फंदा हो गया जाली डालनी है वन फंदा सीधा फिर टू फंदे सीधे से वान टू टू फंदे सीधे जाली डालनी है पंदा सीधा करना है, बैक लुक से टू फंदे का वन फंदा बुलना है, धागा आगे करना है, वन फंदा उल्टा, धागा पीछे, आगे से टू फंदे का वन फंदा बुलना है, टू फंदे का वन फंदा जाली रालनी है, तो यहां से दिखिए, वन फंदा सीधा, अब टू फंदे जो बच्चेंगे इन्हें भी हम सीधे वुन लेंगे वान है टू कि ट्वाल सैलाई सभी फंदे उल्टे वुन करके ट्वाल चलाई फिर दिखाती हूं बहन अब इन्ही ट्वाल से लाई को आपको हर बार रिपीट करना है सीधी तरब से जैसे हमने वन से लाई वोनी थी यहां से यहां तक वन से लाई से लेके ट्वाल से लाई तक इन्ही ट्वाल से लाई को हर बार रिपीट करना है बुड़ने के बाद फोटो हम आपको दिखा दूँगी अगर डिजाइन पसंद आए तो वीडियो को लाइव करें चैनल से अगर नहीं जुड़ी हैं जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बिल दमाएं ताकि बैंग जो ही वीडियो हम डालूस की नोटिफिकेशन